जुल्म के साय में लब खोलेगा कौन और अगर हम भी चुपो गए तो फिर बोलेगा कौन आज के डेट में मैं इस जुमले का इसलिए इस्तमाल कर रहा हूँ क्योंकि सदियों से और आज भी जो विद्यारतियों के उपर अत्याचार हो रहा है उसके खिलाफ मुहीम छे चुका है जिसमें विद्यारति अपने हक की लराई लर रहे हैं और अपने हक की मांग कर रहे हैं इस कड़ी में बहुत सारे लोगों ने उनका साथ दिया है और बहुत साड़े लोग उनके साथ जुर रहे हैं कुछ ऐसे लोग हैं जो उनका साथ देने को तयार नहीं है उनके लिए कुछ बोलने तक को तयार नहीं है एक नाम है जो बहुत चर्चे में था बहुत ज़्यादा मशहूर है वो है यूटूब का एक चैनल मैं उसका नाम नहीं लोगा लेकिन मैं बता देता हूँ यूटूब का वो चैनल है और वो अपने स्टुडेंट के लिए बोलने के लिए तैयार नहीं है एक लवज बोलने के लिए तयार नहीं है मुझ खोलने के लिए तयार नहीं पता नहीं उस चैनल को किस चीज़ का डर है किस बात का डर है ऐसा लगता है कि ऐसे चैनल सिर्फ और सिर्फ अपनी कमाई के लिए चैनल को चला रहे हैं उनका विध्यारतियों के साथ कोई भी इसने नहीं है मैं आपको बताता हूँ कि ऐसे चैनल कुछ भी बोलने को तयार क्यों नहीं है क्योंकि ऐसे चैनल चाहते हैं कि वहाँ को रोजगार ना मिले विध्यारति इसी तरह बिरोजगार बैठे रहें और तैयारी पर तैयारी करते रहें और इसी तरह इनके चैनल को सब्सक्राइब करके देखते रहें और इनका चैनल फलता फोलता रहे सच्चाई में ये चैनल सिर्फ बिजनेस कर रहे हैं इनको स्टुडेंट्स के भविश से कोई भी लेना देना नहीं है अब मैं logically आपको बता दिता हूँ कि मैं ऐसा क्यों कहा रहा हूँ 6 साल पहले ये कहा गया था कि हर साल 2 करोर युवाओं को रोजगार मिलेगा ठीक है इस चैनल पे 100 करोर सब्सक्राइबर हैं और बात होई थी 2 करोर युवाओं को रोजगार देने की हर साल तो एक साल में 2 करोर युवाओं को रोजगार अगर मिल जाता तो इनके जो सब्सक्राइबर हैं वो कैसे होते नहीं होते अगर उन युवाओं को रोजगार मिल जाए जो आज की डेट में इनके चैनल्स पे बने हुए हैं इनके चैनल को देख रहे हैं तैयारी किये जा रहे हैं सालों से अगर रोजगार मिल जाए तो फिर ये चैनल नहीं देखेंगे तो इनका धंदा कम हो जाएगा इनका धंदा बंद हो जाएगा तो इसलिए ये चाहते हैं कि युवाओं को रोजगार मिले ही नहीं अगर अभी तक 12 करोर युवाओं को रोजिकार मिल जाता छे साल के अंदर तो मुझे नहीं लगता कि इनके पास सवा करोर सब्सक्राइबर होते दोस्तों मैं एक टीचर हूँ और हर टीचर एक स्टुडेंट भी होता है उसी तरह मैं भी एक स्टुडेंट भी हुआ तो एक स्टुडेंट होने के नाते मैं स्टुडेंट की लडाई में उसके साथ खड़ा हूँ और उसके लिए बोलने को तयार हूँ और इस लडाई में मैं हमेशा विद्यारतियों के साथ खड़ा हूँ और आगे भी जरूरत पड़ी तो ऐसे वीडियो बनाऊंगा मैंने अपनी बात आप लोग